तो हेलो Anime फैंस क्या हाल चाल welcome to critics anime तो आज हम करेंगे Boruto episode number thirty five का हिंदी एक्सप्लेनेशन और इसी के साथ हम आज का शॉर्ट आउट भी देने वाले हैं। तो गाइज़ मैं इस वीडियो को डालने में इतना मतलब लेट क्यों हुआ, आपको बता दूँ, क्योंकि इस वीडियो में थोड़ी सी ज़्यादा ही comment आ गए थे कॉमन मतलब एक जैसे ही comment आ गए थे और सारे के सारे राइट आंसर्स थे। तो मुझे समझ नहीं आया कि किस किस को मैं मतलब शॉर्ट आउट दूँ। तो मैंने सोच लिया है कि स्टार्टिंग के सिर्फ मैं पाँच जनों को शॉर्ट आउट दूंगा, क्योंकि मतलब देखो ना यार मतलब जिसने राइट आंसर दिया है वो तो पहला बंदा था तो उसके ही आंसर लोग बाकी में देंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। तो ठीक है स्टार्टिंग के जो पांच लोग थे मतलब जिन्होंने राइट आंसर दिया है उनको शॉर्ट आउट मिलेगा। बाकी के जो लोग हैं वो प्लीज़ नाराज़ ना होइए, क्योंकि उनको भी अगले वीडियोस में शॉर्ट आउट मिलेगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और हो सके तो ज्वाइन बटन को भी दबा देना और हमारे चैनल के मेंबर बन जाना। तो चलो गाइस, पहला शॉर्ट आउट जाता है अरित्रा बोस को, क्योंकि उन्होंने कहा था कि Naruto ने काकाशी को कहा उनकी बुक्स के स्पॉइलर, इसलिए मतलब काकाशी सेंसेई ने अपने कान पकड़ लिया। हाँ, उसने मतलब Naruto ने जो काकाशी सेंसेई की फेवरेट बुक है उसका स्पॉइलर दे दिया था, इसलिए काकाशी सेंसेई को नहीं सुनना था, क्योंकि किसी भी यार मतलब Anime फ़ैन को उसकी स्टोरी की एंडिंग उसको अगर पहले ही पता चल गई तो आगे देखने में मज़ा नहीं आता, इसलिए काकाशी सेंसेई ने अपने कान पकड़ लिए थे। पर फिर भी मतलब उनके शारिंगन के कारण उनको वापस सुनाई आ गया था। तो चलो गाइस, दूसरा शॉर्ट आउट जाता है सोनिया अख्तर को, क्योंकि उन्होंने कहा है बुक के स्पॉइलर। हाँ बस मतलब बहुत शॉर्टकट में कह दिया इन्होंने तो, पर उन्होंने मतलब दूसरे नंबर पर कहा था सबसे पहले, इसलिए। और उनका रियल नाम है एम डी बायजिद सरदार। तो चलो गाइस, अगला शॉर्ट आउट जाता है गौरव देशमुख को, क्योंकि उन्होंने कहा है Naruto ने बुक के आगे की स्टोरी बता दी थी। हाँ, ये तो सबसे सिंपल भाषा है, राइट आंसर। और अगला शॉर्ट आउट देंगे हम गुप्ता को, उन्होंने कहा है Naruto उस बुक का स्पॉइलर दे रहा था, तो ये भी राइट है। तो चलो गाइस, अगले मतलब शॉर्ट आउट की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला और आखिरी शॉर्ट आउट जाता है कल्पना द्विवेदी को। तो ये उन्होंने कहा है Naruto ने बुक के आगे की स्टोरी बता दी थी, इसीलिए काकाशी ने कान बंद कर लिए थे। तो चलो गाइस, इसी के साथ शॉर्ट आउट सेशन खत्म होता है और आज का हम रियल एपिसोड स्टार्ट करते हैं। एपिसोड स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, मतलब जितने भी लोग ये देख रहे हैं ना गाइस, जो नए हैं चैनल पर, प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दो। और मतलब जिनसे हो सके वो यार प्लीज़ ज्वाइन करने की कोशिश करो हमारे चैनल को और हमारे चैनल के मेंबर बन जाओ। मुझे सपोर्ट करने के लिए ही ना सही पर ऐसा कर लो यार प्लीज़, अगर हो सके तो। तो चलो यार, शानदार इंट्रो के साथ एपिसोड स्टार्ट करते हैं।
Elbow, I know you know it's
神羅天征。
तो यहाँ पर पेरेंट्स टीचर मीटिंग चालू होती है स्कूल में और Boruto की मॉम भी उसके साथ आई होती है। शिनो सेंसे Boruto के बारे में बहुत सारी शिकायत करते रहते हैं और बाद में वो कहते हैं कि Boruto बहुत शरारती होता जा रहा है, वो क्लासेस भी अटेंड नहीं करता। तो उसकी मॉम कहती है ठीक है, उसके घर पे जाकर उसको देखती हूँ मैं। फिर Boruto कहता है क्या परेशानी है यार। पर बाद में हम देखते हैं कि ऐसा कहने के बाद Boruto कहता है क्या देखोगे, मैं तो भाग जाऊंगा घर से, हे हे। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि टीचर लोग बात करते रहते हैं कि सारे पेरेंट्स आ गए हैं और यहाँ पर Boruto अपने दोस्तों के साथ क्लास में आ जाता है और फिर वो सब चुनिन एग्ज़ाम के बारे में बातें करते रहते हैं। डेंकी कहता है कि मैं आगे आकर शिनोबी बनने वाला हूँ ये एग्ज़ाम को पास करने के बाद। तो फिर बाद में उसके दोस्त Boruto से पूछते हैं Boruto क्या तुम नहीं बनने वाले? Boruto कहता है क्या, ये तो बोरिंग स्टफ़ है यार, मुझे ऐसा कुछ पसंद नहीं। फिर बाद में इवाबे को गुस्सा आता है, कहता है नहीं ये कुछ बोरिंग स्टफ़ नहीं है। और फिर यहाँ पर हमें दिखाता है शिकाडाई कि आगे ग्रेजुएशन एग्जाम्स होने वाली है अभी, तो उसके लिए हमें प्रैक्टिस करनी होगी। और फिर हम देखते हैं कि वो कहते हैं कि हमें बहुत सारे जुत्सु सीखने पड़ेंगे, समझे तो मुझे तो आते हैं, डेंकी कहता है। और वो कहते हैं कि ऐसे ही बहुत सारे शैडो क्लोन जुत्सु और अलग अलग निंजुत्सु आने चाहिए हमें, क्योंकि ग्रेजुएशन एग्जाम में हमें एक दूसरे से लड़ना होगा। फिर Boruto ये सुनकर कहता है कि क्या सच में, मुझे तो ये बहुत बोर लगता है। फिर तभी उसको एक आदमी दिखता है, उसका नाम स्केल होता है और वो कुछ ऐसा दिखता है। मैंने इसकी पोस्ट Instagram पे भी की है, तो हमें Instagram पे फॉलो करो क्योंकि आगे के बहुत सारे मतलब इम्पोर्टेंट सूचनाएं हम वहीं पे देते हैं। तो चलो गाइस देखते हैं आगे क्या होता है। और वो आदमी बहुत सारे लोगों की फुटेज लेता है और यहाँ पर मेडल की फुटेज लेते हुए मेडल्स को देख लेता है, तो मेडल मतलब नर्वस हो जाता है। और फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो इनोजिन से पूछता है कि इसको क्या बनना है, तो इनोजिन कहता है कि मैं तो एक शिनोबी बनूंगा। ये भी कहता है कि मुझे तो शिनोबी बनना ही पड़ेगा। और शारदा कहती है कि मैं तो होकागे बनने वाली हूँ। और फिर हम देखते हैं कि ये तो मतलब कभी भी देखा तो नर्वस होती है। और ऐसे करते करते स्केल सारे बच्चों से पूछता है कि उनको क्या बनना है आगे बड़े होकर, और फिर सब अलग अलग जवाब देते हैं। और ये भी नाराज़ हो जाता है कि कैसे बच्चे यार, कुछ समझ भी नहीं आ रहा। और वो Boruto से भी पूछता है कि उसको क्या बनना है, और Boruto कहता है ये तो बहुत बोरिंग चीज़ है, मुझे कुछ नहीं बनना। और फिर हम देखते हैं यहाँ पर वो उसकी मॉम से पूछता है मैम कि सच में यार शिनोबी बनना इतनी अच्छी बात है। तो फिर उसकी मॉम कहती है हाँ तुम्हारे दादाजी भी एक शिनोबी थे और वो बहुत स्ट्रिक्ट थे। फिर Boruto कहता है क्या सच में। और ये अगले दिन हम देखते हैं क्लास में दो लड़कियाँ होती है, जिनमें से एक लड़की शिनोबी नहीं बनना चाहती, वो एक सिंपल सादे स्कूल में जाने वाली होती है। तो Boruto कहता है क्यों जाने वाली है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। और ऐसे ही उनकी पर्सनल मैटर होते रहते छोटे मोटे। तभी बाहर उसको वो आदमी फिर से मिलता है और कहता है कि हे Boruto क्या कर रहे हो। तो Boruto कहता है कुछ नहीं, मैं तो यहाँ पे खड़ा था। और फिर ये आदमी कहता है मैं तो एक जर्नलिस्ट हूँ, मैं लोगों की फ़ोटो खींचकर उनकी इन्फॉर्मेशन लेता हूँ। तो Boruto कहता है क्या सच में। और तभी हम देखते हैं कि पीछे से मित्सुकी आता है, कहता है कि हे मेरा नाम है मित्सुकी, तुम कौन हो, मैं साउंड विलेज का हूँ। और फिर ये आदमी उसको फ़ोटो खींचता है और फिर वो कहता है कि मेरे पे टीचर्स मतलब मेरे पेरेंट्स भी आने वाले हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर ओरोचिमारू होता है और ओरोचिमारू को देखकर शिकामारू बहुत गुस्से में आता है, कहता है कि तुम्हें यहाँ पर नहीं होना।
फिर यहाँ पर ओरोचिमारू कहता है मैं यहाँ पर मेरे बच्चे के साथ आया हूँ पेरेंट्स मीटिंग टीचर के लिए। हाँ और फिर हम देखते हैं कि शिकामारू कहता है हाँ क्या ठीक है, ठीक से बोलना तो सीख लो। फिर ओरोचिमारू कहता है मैं अपना चेहरा किसी को नहीं दिखाऊंगा, तुम टेंशन मत लो। और फिर आगे हम देखते हैं कि यहाँ पर सारादा की मॉम भी आती है और वो टीचर से बात करते रहते हैं। मेडल के पापा रॉकली भी आते हैं और फिर वो शिनो सेंसे से जब बात करते रहते हैं तो शिनो सेंसे को भी तकलीफ होती है। और यहाँ पर चोजो के पापा चोजी तो शिनो सेंसे को खाना दिखाते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि इनोजिन की मॉम इनो भी साथ में आई होती है। और फिर हम देखते हैं अलग ही सीन होता है भाई यहाँ पर मिस्की के पापा का चेहरा ही नहीं दिखाते हमें एपिसोड में। और यहाँ पर हम देखते हैं कि दो लड़कियाँ बैठी होती है जिनमें से एक लड़की तो शिनोबी नहीं बनने वाली होती है, इसलिए उसकी
उसके पास आकर उसको मतलब कहती है कि तू क्यों नहीं बन रही शिनोबी, बन जा। और फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर Boruto कहता है कि सारादा तुम अंदर जाओ, उनको समझाओ। और फिर हम देखते हैं कि सारादा जैसे समझाती है तो वो लड़की मान जाती है और शिनोबी बनने के लिए तैयार हो जाती है। और फिर हम देखते हैं कि वो स्कूल छोड़कर नहीं जाती और वो फिर दोनों दोस्त रोने लगते हैं। फिर Boruto कहता है देखा ना, मान गए वो अभी। और फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो मतलब वो आदमी होता है जर्नलिस्ट, वो जाता रहता है तो उसको Boruto मिलता है और वो Boruto से बात करता है और वो कहता है कि चलो कल मिलेंगे, अब तो मुझे जाना है। तो Boruto कहता है हाँ हाँ थैंक्स थैंक्स, मैं भी जाता हूँ अभी। और फिर वो Boruto जा घर पे जाता रहता है और उसके साथ मिस्की भी आता है और मिस्की पूछता है कि हे Boruto तुम ऐसे क्यों दिख रहे हो, तुम तो बहुत अच्छे हो। फिर वो कहता है क्या सच में? तो वो कहता है हाँ तुम सबका ध्यान रखते हो। तो Boruto कहता है नहीं मुझे तो नहीं लगता, ऐसा क्यों कह रहे हो? तो वो कहता है हाँ तुमने देखो ना, तुम जब कुछ बोलते हो तो सब कुछ चेंज हो जाता है। देखो डेंकी को भी तुमने कितना चेंज कर दिया, उसको भी तुमने मतलब लड़ने के लिए तैयार कर दिया। इवाबे भी कितना अलग था, उसको भी तुमने मतलब अच्छा बना दिया। हाँ Boruto तुम सच में बहुत अच्छे हो। और फिर ऐसा कहने के बाद वो कहता है हाँ हाँ कुछ नहीं, ऐसा तो मैं हर रोज़ करता रहता हूँ, हर वक्त मेरा यही तो काम है। तो ऐसा बोलने के बाद हम आगे देखते हैं कि Boruto कहता है चलो अभी बाद में मिलेंगे, अब मैं घर पर जा रहा हूँ, शाम हो गई है। और फिर हम देखते हैं कि क्लास में जब मतलब रात को हो जाती है तब इरुका सेंसे से काकाशी सेंसे बोलते हैं और वो आदमी कोई ना होकर काकाशी सेंसे ही होते हैं, मतलब वो जर्नलिस्ट। और फिर वो कहते हैं कि तुम इतने मतलब अलग क्यों रहते हो काकाशी, तुम बच्चों को क्यों कर रहे थे ऐसे? तो काकाशी कहता है मैं तो उनको देख रहा था कि मतलब वो क्या सोचते हैं इस ग्रेजुएशन एग्ज़ाम के बारे में, क्योंकि उनकी ग्रेजुएशन की एग्ज़ाम मैं ही सुपरवाइज़ करने वाला हूँ। और इसी के साथ आज का एपिसोड यही ख़त्म होता है। ये लाजवाब एपिसोड आपको पसंद आया ना तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ और बाकी जगहों पर भी आप सेंड कर सकते हैं। तो गाइज़ मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये एपिसोड बहुत मज़ेदार था और आज का क्वेश्चन मैंने पूछना तो भूल ही गया। तो आज का क्वेश्चन है गाइज़ कि जो नाइन टेल फॉक्स होता है वो लीफ विलेज में कहाँ से आता है? हाँ गाइस, पहले बार जब हम देख रहे थे Naruto सीरीज़, तो Naruto सीरीज़ में हमें बताया गया था कि नाइन टेल में आ जाता है और उसको मिनाटो रोक देता है, मतलब अपने बेटे के अंदर सील कर देता है। पर वो आता कहाँ से है आपको ये comment बॉक्स में बताना है। और जितनी जल्दी आप comment करोगे ना उतना ही जल्दी आपका फ़ायदा होगा, क्योंकि मैं अगली वीडियो में सिर्फ दो ही लोगों के शॉर्ट आउट देने वाला हूँ, जो मतलब सबसे पहले
अपना आंसर देंगे। तो गाइस थोड़ा सा आप मतलब समझ लेते जाओ यार कि मतलब जो सबसे पहले comment करेगा ना, तो इसीलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आपको हमारे चैनल की नोटिफिकेशन जल्दी मिलती रहे, और बेल आइकन को भी दबा दो ताकि आपको शॉर्ट आउट मिलेगा अगर आपको वीडियो सबसे पहले दिखेगी तो। तो चलो गाइस अगले वीडियो में मिलते हैं। तो आपको क्वेश्चन अगर आपको समझ गया ना तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी comment करो वीडियो को पॉज करके, वीडियो तो ख़त्म होने को आया ही है। तो मतलब आपको अगर शॉर्ट आउट चाहिए ना तो ऐसा ही करते रहो। और गाइज़ मैं हमेशा आपको शॉर्ट आउट देता रहूँगा, हर वीडियो में हर क्वेश्चन मतलब अलग अलग क्वेश्चन पूछता रहूँगा आपको शॉर्ट आउट मिलने के लिए। तो आप मेरे चैनल को बस कुछ नहीं करके एक हेल्प कर दो मेरी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हाँ गाइज़ मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ कि आप भूल जाते हैं गाइज़ वीडियो के बीच में ही, तो इसीलिए प्लीज़ गाइज़ आपको सिर्फ एक ही बात करना है, बस चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। तो आप बोल रहे हो ये इतना पका रहा है, तो प्लीज़ यार मेरे लिए सब्सक्राइब कर दो। और चलो।